तो देखी फेंस यह है मेरा डेलीली का प्लांट और यह रिक्वेस्टेड वीडियो है फेंस क्यूंकि यह वीडियो में पहले सूट कर चुकी थी और कॉमेंट जो है वो बाद में आया था तो देखी फेंस और इसकी मुझे अपडेट भी दिखाना था तो इसलिए यह वाला छे दिन के लिए सेड में रखा था और अभी यहां पर देखिए उपन एरिया है बिल्कुल टैरस है धूप आई हुई है स्टैम सुबा के मॉर्निंग के लावन बजे हुए है तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक से कॉमेंट जरूर कर देना फेंस आपको यह वाला बल्ब देखिए अभी जो साकेट इवेंट हुआ था उसमें मैंने आपको दिखाया था डेलीली के बल्ब और यह मैंने वहां से पर्चेजिंग की है इसका वीडियो भी है मैं डिस्क्रिप्सन में लिंक डाल दूगी कि मैंने कौन-कौन से बल्ब यह क्या कैसमान मैंने उस बल्ब लिये थे ठीक है तो देखिए यह जो पार्ट है यह वाला यह इसका रूट पार्ट है और यहां से सूट जो है वो निकलेंगी ठीक है तो यह वाला पोर्चन हमें मिट्टी के अंदर रखना है और यह उपर रखना है यह जितने भी बल्ब वाले प्लांट है इनके लिए आपको मिट्टी बिल्कुल ऐसी वैल ड्रेन बनानी है मतलब कि ऐसी मिट्टी के पानी डालते हैं फटा-फट वह सारा पानी नीचे से निकल जाए ठीक है क्यूंकि यह बल्ब होते हैं और इनकी लीफ्स वगेर जो होती है और जो इनका आप देखी सकते हो रूट में र तो रहता है जिसकी वज़े से इनको ज्यादा वाटर की जरूबत नहीं पड़ती है तो इसके लिए मिट्टी जब आप तयार करोगे आप उसमें रखना 50% मिट्टी 30% रिवर सेंड जरूर एड करना 30-40% आप रख सकते हो और उसके बाद बाकी से जो बचा वह हमारा रखन खाद कोई भी खाद पर पॉषट कम पोषट गोबर की खाध आप इसमें देखेए फ्रेंड जितने भी जितने भी बल्ब होते हैं आप उसमें भूलकर भी कोकोपीट मत मिलाना क्योंकि कोकोपीट जो होता है उसमें water store करके रखता है अपने अंदर आप सबको पता ही है तो प्रेट निकल जाए बिल्कुल निकल रहे हैं तो यह दो बर लगा सकते हो जैसे कि अभी फरवरी चल रहा है फरवरी के एंड में मार्च के फ़र्स वीक से भी आप लगा सकते हो और उसकी बाद आप जब लगाओगे जब हमारा रेनी सीजन स्टार्ट हो जाएगा ठीक है दो टाइम आप इनको लगा सकते हो और फ्लावर बहुत अच्छे आते हैं तो मैं भी इनको फर्स टाइम ग्रो करके देख रही हूं तो मैं आसा करते हूं कि मेरे बल्ब जो है वो ग्रोट पर आजाएंगे बहुत जल्दी और बहुत अच्छी फ्लावरीं करेंगे तो करती हूं कर सकते हो जो आपको बैस लगे ठीक है तो नीचे बहुत सारे होल बने हुए हैं और इसमें हमारे लगे थे विंटर के कुछ प्लांट वो मैंने हटा दिये हैं क्योंकि अब उनका सीजन जा चुका है और मिट्टी का जो रीसियो मैंने आपको बताया है वही तो यह देखी फैंस मैंने अपना पॉट जो है वह भड़ लिया है अच्छे से आपको दिख रहा होगा और इस टाइम मैं यह बल्फ लगा रही हूं सामके साथ बच चुके हैं ठीक है तो आप इनको सामके टाइम लगाओ या किसी भी टाइम लगाओ से कोई फरक नहीं से बताया रूट वाला पॉट्सन हम नीचे कर देंगे और सुटिंग वाला पर्सन जो है वह हमें उपर रखना तो देखे आपको कुछ इस तरह से इसको लगाना है जादा आपको इसको मिट्टी के अंदर नहीं दबाना है सो जब देखें और रूटिक इस समर का प्लांट है तो धूप अच्छी चाहिए इसको आपके घर में जितनी भी देर की धूप आती है उतनी देर की धूप आप इसको प्रोवाइड कीजिए तभी अच्छी फ्लावरिंग करेगा ठीक है और यह देखिए हमने अच्छे से मिट्टी को दबा दबाकर अपना ज जब भी आपको वाटरिंग करनी हो तो आपको अच्छे से करना है भर करना है ठीक है क्योंकि मिट्टी जो है हमारी सारी की सारी सूखी पड़ी है तो जब आप उसको गीला करोगे तब हमारा जो हमने बल्ब लगाया है उसमें वाटर जाएगा और वो अपनी जो ग्रोथ है इसको स्टार्ट करेंगा ठीक है तो देखिए बिल्कुल सेडी एरिया में रख दूँगी मैं इसको जैसे इस पर ग्रोथ स्टार्ट होगी तो मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सखाथ वर्मी कमपोश कमपोश गोबर की खाथ पत्यों की खाथ जिसके पास जो हूँ डाल जैसे ही इस पर ग्रोथ स्टार्ट होगी जरूर हम डालेंगे और लिक्विड फर्टिलाइजर जिसे बोलते हैं उसका हम जादा ध्यान देंगे लिक्विड फर्टिलाइजर बिल्कुल टॉनिक की तरह काम करता है तो आपको यह ध्यान रखना चाहिए कि अगर प्लांट की ग प्याज की तो छिलके होते हैं एक सेल का बहुत सारे लिक्विड फर्टिलाइजर चैनल पर जाएए देखिए और फूल इंफोमेशन आने वाले वीडियो में मैं इसकी सेयर करूंगी क्योंकि अभी तो हम सिर्फ बल्ब लगा रहे हैं ठीक है फैंस